दोस्तों ये है 2023 मोडल हॉंडा साइन 125 ये बाइक जो अभी 2023 में काफी सारे अपडेट्स के साथ लॉंच हो चुका है आप जो है सबसे पहले इस बाइक का अपडेट्स को देख लें यहाँ पर E20 का स्टिकर देख लें इस बाइक में आपको OBD2 E20 compliant engine दिया गिया है अब इस बाइक में जो है BS6 face to update हो चुका है तो इस बाइक में आपको काफी बैतर mileage मिलने वाला है इस बाइक का आप लोग ग्राफिक्स को देख लें इसमें भी जो है company ने थोड़ा बहुत changes किया है तो इस बाइक का हम लोग एक detail में review करने वाले है अगर आप भी जो है 2023 में 125cc segment में एक daily compute के लिए बाइक खरिदना चाहते हैं तो आप हमारे इस वीडियो को एंड तक जरूर देख लें और चैनल पर अगर नहीं है तो चैनल को subscribe करके bell icon को press कर लें चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैं आपको पता दूँ इस bike के variants के बारे में इस bike में आपको total दो variant का option मिलता है यह हमारे समने अभी drum brake present है और इसमें आपको disc brake का भी option मिल जाता है और इस bike में total आपको 8 color option दिया गिया है यह जो है इसका maroon color है जो की काफी अच्छे look के साथ आपको मिलता है काफी अच्छा design दिया गिया है सबसे पहले आप जो है इसका tank को देख ले इसमें जो है आपको 10.5 लिटर का fuel tank capacity दिया गिया है यहाँ पर आपको honda का 3D वाला logo मिल जाता है ग्राफिक्स काफी सांदार आपको दिया गिया है sign का आपको sticker मिल जाता है यहाँ पर seat call में 125 का sticker दिया गिया है इस bike में आपको click start और selfie start का option दिया गिया है यहाँ पर जो है पर मीटर को देख ले पर नीटर का इसमें company provide कर रही है यहाँ पर speedometer है यहाँ पर turn indicator का light है यहाँ पर हाई-beam का light मिल जाता है और यहाँ पर एंजन लाइट दिया गिया है साइन का ब्रांडिंग मिल जाता है single piece में handlebar company provide कर रही है यहां पर जो है आपको kill switch दिया गया और साथी साथ जो है आपको यहां पर self start का switch मिल जाता है आप यहीं से जो है बाइक को is start कर सकते हैं до silent start भी गंपनी में आपको प्र भाइड कर रही आप exhaust का sound तो इस बाइक का जो है आप लोगों को एक्जोस्ट का साउंड कैसा लग रहा है आप लोग एक बार जो है कमेंट करके जरूर बताए इस्पेशल थेंक्स टु टिवारी होंडा जिन्हों ने ये बाइक हमें रिव्यू के लिए प्रोवाइड किया है अगर आप भी जो है निय कर रहा होगा तो आप जो है नंबर पर क्वाइब भी जनकारी ले सकते हैं इस बाइक सीट आप देख रहे हैं तो लेंत्थ वाइस जो है काफी आपको लंबा इसमें सीट दिया गिया है राइडर पिलियन आप लोग इसमें कमफर्टेबल जरनी कर सकते हैं ग्रैब रेंग आपको दिया गिया है अगर आप इस बाइक को फैमेली परपस के लिए लेना चाहते हैं अगर लेडिस वगेर आप पीछे बेटती है तो इसमें जो है काफी आपका का ड्रम ब्रेक है अगराप इसके ड्रेक वाले मॉडल को पर्चेस करते हैं तो आपको फोर्टी मिल जाएगा यहां पर टेलिसकोपिक सस्पेंशन है रिफ्लेक्टर दोनों तरफ दिया गिया है रं प्रोफाइल से आप लोग बाइक का लुक देख लें काफी प्रीमियम सा ल वर्क मिलता है तो काफी प्रीमियम सा लूक आपको दिया गया है होंडा का यहां पर इस्टिकर है इसमें आपको LED लाइट का ओप्सन नहीं दिया गया अगर आपको LED लाइट चाहिए तो आप जो है आपको 123.94 cc का काफी refined और powerful engine मिलता है जो कि power generate करता है 10.74 PS torque 11 nm के approach में generate करता है तो initial pickup भी आपको इस bike में काफी अच्छा मिल जाएगा और 5-speed का gearbox setup है तो top end का performance भी काफी बहतर होने वाला है side stand में देख लें engine का top sensor दिया गया है जो कि safety purpose भी उसे काफी अच्छा है और इसमें आपको combi braking system भी मिल जाता है अगर आप front के brake को press करते हैं तो rear का brake भी 30% apply होता है तो safety features भी आपको bike में काफी अच्छा मिलता है और braking system भी जो है काफी अच्छा दिया गया है इधर आप लोग देख लें cover में chain system मिल जाता है रेर टायर section आप लोग देख चुके हैं यहां से आप की लगा कि इसके seat को खोल सकते हैं रेर profile की अगर बात करें तो यहां पर आपको halogen में tail lamp दिया गया है इंडिकेटर भी आपको halogen में मिल जाता है यहां पर आप लोग देख लें mudguard को यह fiber का दिया गया है अब इस bike का जो है मैं आप लोगों को price बताता हूं तो हमारे यहां जारखन में जो है इस bike का भी on road price 98,000 के अप्रोक्स में जा रहा है जो कि state to state vary कर सकता है और अगर आपको भी जो है अपने state का on road price जानना है तो आप जो है comment में पूछ सकते हैं अपने state का या फिर city का नाम मैं आपको जो है वहाँ पर reply कर दूँगा अब इस bike के mileage की अगर बात करें तो इस bike में आप जो है 60 plus का mileage निकाल सकते हैं जो कि आपके riding style पर depend करेगा आप जो है bike को किस तरह से चलाते हैं गर आप जो है bike का time to time service कराते हैं तो आप इस bike से जो है काफी better mileage निकाल सकते हैं तो दोस्तों अगर आप भी जो है 2023 में 125cc सेगमेंट में एक new bike को purchase करना चाते थे और अगर आप जो है bike को daily compute के लिए खरीदना चाते हैं या फिर family purpose के लिए खरीदना चाते हैं तो आप इस bike को जो है definitely consider कर सकते हैं काफी अच्छे look के साथ काफी अच्छा performance जो है आपको इस bike में मिलने वाला है तो चलिए फिर आप इस वीडियो को यहीं पर end करते हैं अगर आपने यहां तक वीडियो को देख लिया तो वीडियो को like करें चैनल पर अगर नए है तो चैनल को subscribe कर ले और अगर आपके friends और family में कोई इस bike को purchase करना चाता है तो उनके साथ आप इस वीडियो को share जरूर कर दें मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए thank you so much